अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। <laughs> उम्मीद करती हूँ कि आप सभी एकदम ठीक होंगे। तो जिस तरह से इसका ये थंबनेल था ना, मुझे देख के इतनी हंसी आई है, मतलब ऐसे दोनों <laughs> ऐसे दोनों हाथ करके और वहाँ पे इसने थंबनेल बना के डाल दिया। मतलब गोचू अपने आप को पूरी तरह से गोचू साबित करना चाहता है। ये चाहता है कि जब गोचू होने का जो मेडल मिलेगा ना, पूरे वर्ल्ड का मेडल, तब फर्स्ट नंबर पे इसको आना है। और तू आएगा गोचू, तू पक्का है ना, हाँ, गोचू की कैटेगरी में फर्स्ट नंबर पे तू ही है, तो तू टेंशन मत ले। और ऐसे अजीब गरीब से और पागलों के जैसे थंबनेल डालने की ज़रूरत नहीं है गोचू, फर्स्ट नंबर तुझे ही मिलेगा, बिल्कुल टेंशन नहीं ले। टेंशन में कहीं मर नहीं जाना, मेडल भी तो चाहिए ना गोचू का।
और मुझसे एक एक दफ़ा जो मिस्टेक हुई थी, मैंने उससे सॉरी माजरत कर ली थी, जो कि दोबारा मैंने कभी नहीं की ऐसी गलती कि किसी को गाली गलौज करना या कुछ भी।
अच्छा, इसको ना पता नहीं दुबई में क्यों भेजी है <clears throat> पिटारा ने, पता नहीं क्यों भेजी है यहाँ। वो कौन सा ये कांड है जो ये वहाँ पे रह के कर रहा है कि इसके ऊपर कोई केस हुआ है जिससे छुपने के लिए दुबई में जाके बैठा है। मुझे तो यही कुछ पता चला है, ऐसा ही कुछ कांड हुआ है कि जिस तरह से आप लोगों को याद होगा, इन लोगों ने एक बंदे को उठाया था और उसे मारने की कोशिश की थी, तो उसका भी है। और ऊपर से जो एजाज़ की बेटी का केस चल रहा है वो भी है, और भी कुछ है, लेकिन वो जो और एक कुछ है ना वो नहीं पता है कि क्या सीन है। लेकिन ऐसे करके ना तीन चार केस है इसके ऊपर। मुझे लगता है इसकी हेयरिंग थी या तो इसको बुलाया गया था, तो ये वहाँ नहीं जाके दुबई में जाके बैठा है, ऐसा कुछ तो भी कांड हुआ है और इसीलिए दुबई में जाके छुप के बैठा है। और सितारा ने इसको वहाँ पे छुपा के रखी है कि देख ले तू है ना एकदम सड़ा गला सा कुत्ता है, तुझे कान पकड़ के कब उठा के लेके चले जाएंगे पता नहीं चलेगा, इससे अच्छा जा कहीं पे जाके ना मुंह काला करके छुप जा। इसके लिए दुबई में जाके मुंह काला करके छुप के बैठा है। अच्छा, ये कह रहा है कि मैंने एक बार गाली दी थी, इसके लिए फिर मैंने माजरत कर ली, दूसरी बार मैंने ऐसा कुछ नहीं किया ये वो। तो भाई तुम लोग पीठ पीछे कितनी गालियाँ देते हो और कितनी, हाँ मतलब हर चीज़ में तुम्हारे मुंह से फूल झड़ते हैं ना गालियों के। वो तो हमने एक बार Dilbar के ब्लॉग में देख लिया था, जब उसकी वाइफ ने कहा था ना रोल खाना है, तो उसने क्या जवाब दिया था ना, तो वो हमने सुना था और हमको पता है, वो उससे ही पता चल गया कि आप लोगों के घर में जो नॉर्मली बातचीत चलती है तो वो कैसे चलती है। आप लोग कितनी अच्छी अच्छी बातें करते हो, आपके मुंह से कितने फूल झड़ते हैं ना, वो तो उससे साबित हो गया था, पता चल गया था। तो बताने की ज़रूरत नहीं है कि तूने माजरत कर ली, दूसरी बार तूने गाली नहीं दी, तूने सलमा के लिए गंदी गंदी गाली निकाली है, तूने उसकी बेटियों के लिए धमकी गाली निकाली है, तूने चैनल वालों के लिए गंदी गंदी गाली निकाली है, ठीक है, तूने ये सब है ना अपने मुंह से किया है। बाकी जो तुम लोग अपने सपोर्टरों से करवाते हो ना वो तो अलग है, वो तो रहने दो, वो तो अलग चीज़ है ना। और उन लोग है ना खुद से नहीं करते, जो तुम्हारे सपोर्टर इतनी गंदी गंदी गालियाँ देते हैं, लोगों को कोसते हैं, उनके लिए प्लानिंग करते हैं, प्लॉटिंग करते हैं, तो वो खुद से नहीं करते, उनको तुम लोग स्क्रिप्ट देते हैं तब जाके उसके ऊपर उन लोग काम करते हैं, ठीक है। तो तू जो इतना अच्छा बन रहा है, इतना शरीफ बन रहा है ना, मेरी बीवी ने किया क्या है, क्यों तुम लोग उसको गालियाँ दे रहे हो? तो गधे उल्लू के पट्ठे, तू क्या एक दो हफ्ते से पी के मरा पड़ा था, आज होश में आया है तू? हुँ? जब सब खत्म हो गया है, कोई गाली गलोच नहीं हो रही वाईटी पे, कोई किसी को कुछ नहीं बोल रहा है, बल्कि हम्म, यहाँ के भी सपोर्टर वहाँ के भी सपोर्टर सब जने हम्म, मतलब ख़त्म कर रहे हैं, गालियाँ नहीं देंगे, आप अपना रिएक्शन दो, आप अपना रिएक्शन दो, एक दूसरे के ऊपर अटैक मत करो, ऐसे कह कह के सभी ने एक पहल की है, अच्छी चीज़ की और शुरुआत हो चुकी है। तो तुझे क्यों चुल मच रही है, आके तू उंगली कर रहा है, गालियाँ देते, औरतों के गालियाँ देते, गंदी लैंग्वेज यूज़ करते हैं, खुदा इनको आगे लेकर आएगा, बताएगा। गधे बल्कि तुम्हारे आगे आया है, देख तुझे चूहे की तरह छुपना पड़ रहा है। तेरी बीवी की पिक्चरें लीक हुई, वीडियो लीक हुई, सारी कुछ चीज़ें सामने आ गई, तो अल्लाह ने किसके आगे लेकर आया है? तुम लोग दोनों मियाँ बीवी के आगे लेकर आया है, ठीक है। तुम लोगों को अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी सज़ा दी, फिर भी तुम लोग है कि सुधरने का नाम नहीं ले रहे। और क्या बायले पने कर रहा है, बैठ के हाथ ऐसे उठा के बदुआ दे रहा है, हट मनहूस पनौती कहीं का। पहले तो एक काम कर, इतने जो तुम लोग डॉलर कमाते हैं ना, तो बड़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि इस गधे को बोलो, उल्लू के पट्ठे को बोलो कि है ना कपड़े पहनना सीख जा। हम्म, क्या क्या कपड़े पहनना होता है ना वो सीख जा, इंसान के जैसा कपड़े पहना कर, जानवर बंदर उछलता हुआ बंदर जो तू हरकतें करता है ना मत किया कर। सोच तेरी बेटियों ने वो तेरा डांस देखे होंगे तो लोग कितनी लानत भेज रहे होंगे कि हमारे अब्बू को तो अम, कपड़े पहनने का भी ढंग नहीं है। सोच तेरी बेटियों की नज़र नहीं गई होगी कहाँ कहाँ, छी छी छी, कितना गंदा बाप है तू। बाप तो छोड़ दो, तू तो इंसान ही एक नंबर का जानवर और घटिया किस्म का है। और हाँ देखो ना इसकी बात आके कहाँ रुक रही है, मेरी बीवी ने आप लोगों के पैसे चुराए हैं, बस आ जाके तुझे बस पैसों की पड़ी रहती है, पैसे चुराए। अरे गधे उल्लू के पट्ठे, तुझे नहीं पता तेरी बीवी माशरे में क्या फैला रही है, इस्लाम को किस तरह से बदनाम कर रही है, ससुराल नाम की चीज़ को किस तरह से बदनाम कर रही है। वो कहती थी ना पहले कि मुझे देख के बहुत जने स्ट्रांग बन रहे हैं, तो तेरी बीवी बहुत जने को ये सिखा रही है कि इस तरह से गेम खेलना चाहिए और अपनी बहन का घर ख़राब करना चाहिए, फिर दादागिरी भी करना चाहिए, और उनको ये सब भी सिखा रही है, ये सब उनके दिमाग में डाल रही है कि आदमी को घोंचू बना के रखना चाहिए, हम्म, किस तरह से घोंचू बनाना चाहिए ताकि तुझ जैसा कुत्ता बन के अपनी वाइफ के पीछे दुम हिलाते फिरे।
और फिर आदमी के रहते दूसरों के साथ में मुंह काला करने चले जाना चाहिए। उसके बाद में हस्बैंड कुछ भी ना बोले, इस तरह से हस्बैंड को डरा के, धमका के और घोंचू बना के रखना चाहिए। समझ में आया? तेरी बीवी ने पैसे नहीं चुराई है, तेरी बीवी ने ना ये सब घटिया हरकतें की है, उसके वजह से उसके ऊपर बातें होती है। पैसे चुराए, हट लानती। पैसा पैसा पैसा, इनकी सुबह पैसे से शुरू होती है, रात में पैसे से ख़त्म। इनकी ज़िंदगी में पैसे से शुरू हुई है और ज़िंदगी पैसे पे ख़त्म हो जाएंगी। पैसे के अलावा इनको कुछ नहीं दिखता, इज्जत नहीं और नाम नहीं, ख़ानदान का नाम नहीं, मरहूमों का जो नाम आगे लगा के रखे वो नहीं, वो सब नहीं दिखता, सिर्फ और सिर्फ पैसा दिखता है। और देखो आप लोग के गाली गलौज ख़त्म हो गई है तो किस तरह से ये घोंचू आके उंगली कर रहा है कि औरतें होके गालियाँ देती हो, आप लोगों को ऊपर वाला ना उठाए तब तक जब तक के आप लोगों के आगे ये सब चीज़ें ना जा ना आ जाए। अरे घोंचू, तुझे कितनी बार बोलूँ, उल्लू के पट्ठा है तू एक नंबर का। आ, तुझे समझ नहीं आ रही है, तुझे अंगार लगाने की आदत है ना नजमा और सितारा की तरह। तुझे स्क्रिप्ट दी होगी ना कि आके ऐसा बोल और एक्टिंग कर, फ्लॉप एक्टिंग कर, ताकि ये जो ख़त्म हो रहा है ना गालियों का सिलसिला ये फिर से बढ़े। तो कहाँ पे गाली सुन लिया, नींद में तो नहीं सुन लिया कहीं सितारा ने गाली रिकॉर्ड करके भेज दी होगी और वही सुन के तू आ, सो गया होगा, तो तुझे लग रहा होगा कि वाईटी पे गालियाँ चल रही है। अरे गौर कर, सितारा ने तुझे गालियाँ भेजी है। आ, जो तू अलार्म लगाता है ना तो सितारा की गालियों का ही अलार्म लगा के सोता है ना, तो वही गूंजती है तेरे कान में, गधा कहीं का। पता नहीं इसके पास में दिखाने को कुछ है क्यों नहीं, मतलब इसके पास में ब्लॉगिंग करने के लिए कुछ नहीं है। ये सुबह से लेके रात तक के ना वो होटल में पड़ा है और बैठ गया, आठ मिनट बकवास की और अपलोड कर दिया। ठीक है, जब पहुंचा था एक दो दिन तो इसे बड़ी इज्जत दिया, पता नहीं कौन था वो ब्लॉगर, उसने बड़ी इज्जत दिया इसको। दो दिन तो होटल में ले जाके इसको एक दिन नाश्ता भी कराया, एक दिन खाना खिलाया। उसके बाद में तो इसको कुत्ता भी ना सूंघे ऐसी हालत है इसकी। मतलब कोई नहीं पूछ रहा, कोई नहीं सूंघ रहा इसको आके। अकेले ही जाता है, नाश्ता करता है, खाना खाता है, होटल में आता है, गेंडे की तरह फैल जाता है। गेंडा कैसे पानी में जाके बैठ जाता है, फिर उठने का नाम नहीं लेता, वैसे ये गेंडा जाके होटल में फैल जाता है, उठने का नाम नहीं लेता। और कोई इसे पूछ भी नहीं रहा, ना कोई इज्जत दे रहा है। और ना ही तो ये जो बहुत बोलते रहते हैं ना कि सितारा के सब्सक्राइबर हैं, खाना खिलाने आए, इज्जत देने आए। अच्छा वो कहाँ चले गया वो मोटा जो आ, सितारे लोग दुबई गए थे तो तंगड़ी कबाब खिला रहा था, वो मोटा कहाँ मर गया, वो भी इज्जत नहीं दे रहा है इसको। लख लानत है गोंचू तेरे ऊपर, डूब के मर जा, तुझे कोई इज्जत नहीं देता, डूब के मर जा। तो गोंचू जो बकवास किया ना उसके अंदर कोई भी बात में ना कुछ भी दम नहीं था। ठीक है, कह रहा है कि आपके घर में बेटी नहीं है, बहू नहीं है, आप लोग औरतें नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, आप लोग बकवास करते हो, आप लोग गाली गलौज करते हो, हमारे माँ बाप ने गाली देना नहीं सिखाया है। तो तेरे माँ बाप ने तुझे ये सिखाया था कि बेटा हम बूढ़े हो जाएंगे ना तो हमें ना आवारा जो सड़कों पे जानवर होते हैं उसके जैसा आवारा छोड़ देना, मतलब सड़कों पे हमें छोड़ देना और खुद है ना बीवी के पीछे धूम मिलाते फिरना, ये सिखाया था तुझे तेरे माँ बाप ने। हाँ गधे उल्लू के पट्टे, ये जवाब दे कि ये सिखाया था तुझे। तो अब चल, पहले तो भी तू चोरी करता था, हाँ, लड़कियां फंसा फंसा के उनके पैसे लूटता था, लेकिन अब तो वाईटी से तुम लोगों को अच्छे खासे पैसे आ रहे, तो तेरी इतनी भी औकात नहीं है कि तू अपने बाप के लिए एक छोटा सी रूम तेरे बाप को रहने के लिए दे दे। ऐसा भी नहीं है खरीदना पड़ेगा, चार चार पाँच पाँच रूम है, उसमें से सिर्फ एक रूम खोल के देना है ताकि वहाँ पे इसका जो अब्बू है वो पड़ा रहे, वो नहीं होता इनसे, ठीक है। और माँ बाप ने गाली नहीं सिखाई, तो वो जो तू गालियाँ देता है जिसके लिए तूने माफ़ी भी मांगी, तो वो गाली कौन सिखाया था? तेरी माँ ने सिखाई थी, तेरे बाप ने सिखाया था? नहीं ना, हाँ खुद से ही सीखा ना तू। तो तू जो दूसरों के ऊपर उंगली उठा रहा है, जाहिर सी बात है कि <clears throat> अगर तुम लोग किसी को गाली देने के लिए खड़े कराओगे तो सामने वाला सुन के तो नहीं लेगा ना, अगर चार सुनेगा तो एक तो वापिस देगा ही। तो तू जो इतना शरीफ बन रहा है ना कि तुम लोगों ने तो कभी गाली नहीं दी और तू तो बहुत ही शरीफ है, कभी किसी के बच्ची के ऊपर बात नहीं किया, कभी तूने ब्लैकमेल करने की कोशिश नहीं की बदनामी के नाम पे, है ना, ये सब तूने कुछ नहीं किया। आज आके तू बड़ा अच्छा बन रहा है, शरीफ बन रहा है, हम लोग सब्र कर रहे हैं। अच्छा तुम लोग सब्र कर रहे हो, वाह तुम्हारा सब्र। सब्र तो किसने किया है, वो सारी वाइटी ने देखा है। और जो तू दुआएं मांग रहा है ना कि अल्लाह बताएगा अल्लाह दिखाएगा, तो हम लोग भी दुआ मांगते हैं, हाँ बहुत दुआ मांगते हैं कि अल्लाह तुम लोगों को जल्दी से जल्दी बताएगा और दिखाएगा। वैसे तेरी बीवी ने जो कांड करके आ गई थी, चुपचाप शरीफ जादी बन के घर में छुप के बैठ गई थी कि अब तो किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन सामने कौन लेकर आया वो कांड? अल्लाह ने ही तो लाया था ना। तो तू इतनी दुआएं कर रहा है ना, मैं भी तेरी दुआओं के लिए आमीन बोलती हूँ, क्योंकि जो तुम लोगों ने हरकतें की है ना और जिस तरह से अब तुम लोगों ने गेम खेला है अम्मी अब्बू के ऊपर, तो इसका भी तो फल मिलने का बाकी है। टेंशन मत ले, ऐसे ही नहीं मरेगा तू। जो तू दुआएं कर रहा है ना, ऐसी मौत ना आ जाए, तुम लोग भुगत के जाओ। अरे हाय, तू बड़ा पांच टाइम का नमाजी, तेरी बीवी बड़ी हज्जन नमाजी, जो तुम लोग बदुआ देंगे और किसी को लग जाएंगी, है ना। पहले तुम लोगों ने जो कांड किया है, जो खड्डा खोदा है ना दूसरे के लिए, उसमें तुम लोग खुद गिरने वाले हैं। उसके लिए मैं दुआ कर रही हूँ कि तुझे अल्लाह जल्दी मौत ना दे। वो खड्डे में तू है ना पचास बार गिरे और साथ में अपनी बीवी को लेके जाना, अकेले नहीं गिरना। लो भाई, आज तो इसने अपने सपोर्टरों को भी ताना दे दिया कि सितारा ने अच्छा किया था, और क्या सिला मिला है वो तो अल्लाह देख रहा है, हम भी देख रहे हैं। ये दुनिया ऐसी है, किसी को सपोर्ट करेंगे हाँ तो क्या सिला मिलता है। बाकी हम सब्र कर रहे हैं, हम देखेंगे, अल्लाह इनको दिखाएगा, ऐसे कह के अपने सपोर्टरों को भी मतलब ताना दे रहा है। हाँ, ताना क्या, मैं तो गाली ही कहूँगी कि गाली दे रहे हैं। बाकी मानना पड़ेगा वो सपोर्टरों को जो इसको बर्दाश्त कर रहे हैं, ये इतने ताने दे रहे हैं और इसको कुछ नहीं बोल रहे हैं। हाँ, उन लोगों ने दिलो जान से इस दोनों मियाँ बीवी की गंदगियों को छुपाए और लड़े इन लोगों के लिए, और आज इन लोगों ने उन लोगों को क्या सिला दिए ये भी अच्छे से देखने के लिए मिल गए। इसे कहते हैं बेफिरावन, जिस जो थाली में खाते हैं ना वही थाली में छेद करते हैं ना, उस तरह के हैं इन लोग। इन लोग कभी भी अपने चैनल से अपनी भड़ास नहीं निकालते, दूसरों को स्क्रिप्टें देते हैं, दूसरों की जबान गंदी करते हैं लोग, और अब आ जाते हैं अच्छे बनने के लिए कि हमने तो कभी गाली नहीं दी, हमने तो ऐसा कुछ नहीं बोला, हमने तो कभी गंदगी नहीं बोली, हमारे चैनल पे देख लो कुछ भी नहीं है, क्योंकि तुम लोग खुद नहीं करते ना, तुम लोग करवाते हो और बाद में आ जाते हो तुम लोग ताना देने के लिए कि हमने तुम्हारे साथ में बहुत अच्छा किया, तुम लोगों ने क्या सिला दिया। तो ये तू किसको ताना दे रहा है? अपने सपोर्टरों को ना लक लानत है तेरे ऊपर, सच्ची में लक लानत है। और मैं तो इनके अगर कोई सपोर्टर मुझे देख रहे ना, मतलब मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, तो मैं आप लोगों से भी कहना चाहूँगी कि ऐसे गधों को और ऐसे बेफिरावनों को सपोर्ट करने से बेहतर है कि किसी ऐसे के सपोर्ट करो जो हकदार है, जिसको ज़रूरत है। इनको आप लोगों की ज़रूरत नहीं है। इन लोग है ना हर एक इंसान को, हर एक रिश्ते को, हर एक चीज़ को यूज़ एंड थ्रो की तरह यूज़ करते हैं, यूज़ करते हैं फिर थ्रो कर देते हैं। तो इनको सपोर्ट करने से बेटर है कि अपने चैनल ही बंद कर दो, क्योंकि इन लोग है ऐसे ही, जिस थाली में खाते हैं उस थाली में छेद करते हैं, उस तरह के लोग हैं लोग, गिरे हुए और घटिया लोग। और काले कौवे, जितना भी तूने बकवास की है ना गालियों को लेके के गाली देते हैं, कोस रहा था बैठ के बाइले के जैसा, तो जितनी भी तूने बकवास की है ना रेडी रहना, क्योंकि जो भी तुम लोगों ने दूसरे के लिए खड्डा खोदे है ना उसमें तुम लोग दोनों मियाँ बीवी बहुत जल्दी गिरने वाले हैं और दुनिया भी देखेंगी और तुम लोग खुद भी याद करोगे कि हाँ मैंने खुद ने बदुआ दी थी। और जिस तरह से मैं बताती हूँ ना कि अगर कोई बात और कोई बदुआ अगर किसी को दी जाए और वो सही ना हो ना तो वो पलट के हमारे ही ऊपर आती है। तो उसी तरह से घोंचू रेडी रहना, तेरे ही ऊपर वापस आने वाली है और इसको भुगतेगा कौन, तू और तेरी बीवी। और बच्चे तो बेचारे बीच में ज़बरदस्ती का पीसे जाते हैं, क्योंकि बेचारे किस्मत नहीं अच्छी लेकर आए ना, जो तुम लोग दोनों मियाँ बीवी उनके माँ बाप हो ना, ये उनकी किस्मत अच्छी नहीं है।
बाकी तो हम लोग दुआ करते हैं कि अल्लाह जल्दी से उन लोगों के साथ में तुम्हारा पीछा छुड़ाए ताकि वो बच्चों के अच्छे नसीब होए और उनकी ज़िंदगियाँ बेहतर होए। तुम लोग जैसे माँ बाप के होने से तो बेहतर है कि बच्चों के माँ बाप ही ना होए। इतने प्यारे बच्चे हैं लेकिन कदर तुम लोगों को बिल्कुल नहीं। दूसरों के लिए खड्डा खोद रहे और उसमें गिरेगा कौन? वही बच्चे और तुम लोग दोनों मियाँ बीवी खुद। इस तरह से तुम लोग कर रहे हो। खुदा का इंसाफ तुम लोगों को पता है क्या होता है, तुम लोग भुगत चुके हो, लेकिन तुम लोगों को डर नहीं ना खुदा का। कोई बात नहीं, जितनी भी तूने बकवास की है ना, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ये सारी बकवास फिर से तेरे सामने आएंगी, तेरी बीवी के फिर बैठना मुंडवाते, कभी भवें तो कभी टकला, तब समझ आ जाएंगी। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।